आज हम लोग देखेंगे Unit-5 का पार्ट 2 में ग्लोबल Data Flow Analysis का। ये जो है ना Unit-5 में एक न्यूमेरिकल जो है जो लॉन्ग न्यूमेरिकल में आता है, मतलब लॉन्ग क्वेश्चन में ही आएगा वो, इस वो जो है ना इसी टॉपिक पे आएगा। तो इसमें जो है ना स्टेप्स हम लोग देखेंगे। सबसे पहले स्टेप मतलब इसमें जो न्यूमेरिकल आता है ना, न्यूमेरिकल ही आएगा तो वो सॉल्व करना है। तो इसके न्यूमेरिकल बनाने के लिए हम लोग के पास वेरियस चार स्टेप्स हैं। पहला स्टेप क्या है, तो जो भी हम लोग के पास जो होगा मतलब डायग्राम, जो फ्लो, फ्लो डायग्राम होगा उसको जो है ना, उसमें जो है ना जितने भी नंबर ऑफ डिफिनीशन है सबको डिस्टिंक्ट नंबर हम लोग डिफाइन करेंगे, D one, D two, D three. ये हम लोग जब एग्जांपल समझेंगे ना तो हम लोग इसमें ज्यादा अच्छे से समझ सकते हैं कि क्या करना है। तो ये बस स्टेप्स हैं, इसको हम एग्जाम्पल से ही समझते हैं। तो इसको एग्जाम्पल जैसे कि ये तो बस ऐसे ही मतलब स्टेप्स हैं, ये तुम्हें स्टेप्स अगर लिखने को अगर आ जाए अगर तो वो मतलब एक तरह से, लेकिन इसका कोई ज्यादा यूज नहीं है। मतलब स्टेप्स हैं कि कैसे हम लोग उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। इसको हम लोग क्वेश्चन से ही देखते हैं। तो क्वेश्चन में क्या है, जैसे कि ये एक हम लोग के पास ब्लॉक का फ्लो डायग्राम है। तो इसमें हम लोग के पास क्या है, पहला ब्लॉक है बी वन, उसमें जो है उसके अंदर में दो डिफिनीशन है, I is equal to three, J is equal to four, ये दो डिफिनीशन है। फिर उसके बाद जो है ना बी टू में क्या है, तो बी टू के अंदर में I is equal to one है। फिर बी थ्री में क्या है, तो J is equal to I J plus one है। बी फाइव में कुछ नहीं है। बी फोर में क्या है, तो J is equal to J minus four है। ये हम लोग के पास क्वेश्चन गिवन है। अब इसका मतलब लूपिंग भी कि बी फाइव से बी टू का भी एक है और फिर बी टू से बी वन का भी हम लोग के पास, अ, जाने का, अ, मेथड है, मतलब वे है। तो इसमें जो है ना हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले, सबसे पहला स्टेप, जो पहला स्टेप था, पहला स्टेप हम लोग यहाँ से देखते हैं कि क्या करना है कि assign the distinct number to each definition. जितने भी डिफिनीशन है ना सबको एक डिस्टिंक्ट नंबर प्रोवाइड करो। तो सबसे पहले ये डायग्राम है, इस डायग्राम में कितने डिफिनीशन है, I is equal to three सबसे पहला डिफिनीशन, तो D one, J is equal to four, तो क्या है दूसरा डिफिनीशन, तो D two, I is equal to one, तो D three, J is equal to J minus one, तो डी फोर, और J is equal to J minus four, तो डी फाइव। ये पाँच डिफिनीशन है, पाँच डिफिनीशन को हम लोग डिस्टिंक्ट नंबर प्रोवाइड किए। ये था हमारे पास स्टेप वन। ये स्टेप वन हो गया कि हम लोग नंबर डिस्टिंक्ट नंबर हम लोग प्रोवाइड कर दिए, स्टेप वन हो गया। उसके बाद जो है ना स्टेप टू में क्या है कि for each variable K make a list of all the definition in the entire diagram where it is used. तो बेसिकली इसमें हम लोग को करना क्या है, इस पूरे डायग्राम में कितने वेरिएबल हैं, देखो वेरिएबल कौन कौन से हैं, एक आई है, एक जे है, और कोई है यहाँ पे, यहाँ पे और कोई वेरिएबल ही नहीं है। तो हर एक वेरिएबल के लिए जो है ना हम लोग ये चेक करेंगे कि किस किस डेफिनेशन में हम लोग उसका यूज कर रहे हैं। तो हम लोग जो है ना आई का यूज किसमें कर रहे हैं, आई का यूज हम लोग इसमें किस कहाँ पे हो रहा है, I is equal to three में हम लोग आई इक्वल टू, आई का यूज़ कर रहे हैं और I equal to three कौन सा डिफिनीशन है? तो डी वन तो हम लोग जो है ना सेकेंड स्टेप क्या कर रहा है? सेकेंड स्टेप इसका यही कह रहा था कि लिस्ट बनाना है जितने भी डिफिनीशन है ना, हर एक वेरिएबल का जितने भी डेफिनेशन में यूज़ हो रहा है उसका हम लोग को लिस्ट बनाना है। तो आई का यूज़ किसमें किसमें हो रहा है? तो डी वन में हो रहा है और एक डी थ्री में I equal to one use हो रहा है। और तो कहीं नहीं हो रहा है का। जे का यूज़ कहाँ कहाँ हो रहा है? एक डी टू में जे का है, फिर डी फोर में डी जे का है और फिर डी फाइव में जे का है। तो ये D two D four D five ये हम लोग के पास हो गया और आई में क्या है? तो डी वन डी थ्री तो ये हम लोग के पास स्टेप टू में आ गया कि स्टेप टू में हम लोग लिस्ट बना लिए। अब तीसरा स्टेप क्या कहता है? तीसरा स्टेप है ना कि कैलकुलेट करना है ये दोनों चीज़ जेन बी और फिर किल बी ये हम लोग को जेन और किल हम लोग जनरेट करना है तो जेन बी क्या डोनेट करता है? किस, ये जो है ना एक सेट जनरेट करेगा जिसमें all the definition data generated in the block जितना भी ये जो ब्लॉक है ना एक ब्लॉक में, ये जेन बी जो है ना यहाँ पे बी का मतलब क्या है? बी का मतलब है यहाँ ब्लॉक यहाँ पे पर ब्लॉक के लिए हम लोग देखेंगे। यहाँ पे हम लोग को डिफिनीशन देने मतलब है। हम लोग ब्लॉक में देखेंगे कि उस ब्लॉक में कितना डिफिनीशन का, कितना डिफिनीशन जनरेट हुआ है। ये हम लोग देखेंगे जेन बी में। जेन बी में हम लोग देखेंगे हर ब्लॉक का हम लोग देखेंगे हर ब्लॉक में कितना डिफिनीशन जनरेट हुआ है और कौन सा डिफिनीशन जो है ना जनरेट हो रहा है वो हम लोग इसमें जेन बी में देखेंगे। अब किल बी में क्या है? तो किल बी में ना ये है कि कौन सा है मतलब कितना ऐसा डिफिनीशन है ना जो दूसरे मतलब जो ब्लॉक है उसके बाहर जो है ना जनरेट हुआ है और उसका जो हम लोग के पास उसमें जो वेरिएबल है ना वो सेम है। मतलब जो है ना इसको एग्जांपल से जैसे कि समझो कि जैसे कि ये है ना, ये है, इसमें B1 का अगर देखो तो B1 में क्या होगा? B1 का अगर हम लोग जेन देखेंगे B1 का जेन देखेंगे तो क्या होगा? B1 में क्या क्या जनरेट हो रहा है? D1 generate हो रहा है और D2 generate हो रहा है। D1 और D2 ही जनरेट हो रहा है ना, I एक जनरेट हो रहा है और एक J हो रहा है, तो D1 D2 generate हो रहा है तो B generation of B1 में क्या आ जाएगा? D1 D2। अब किल में क्या कह रहा था? किल में यहाँ पे क्या कह रहा था कि हम लोग जो है ना आउटसाइड ऑफ़ ब्लॉक का हम लोग देखेंगे और जिसका सेम डिफिनीशन हो। तो आउटसाइड आउट ऑफ़ ब्लॉक का मतलब क्या है कि जो है ना आउटसाइड ऑफ़ ब्लॉक देखेंगे और D1 D2 जो है ना जहाँ भी है, D1 D2 जो है जहाँ भी है, जिस भी यहाँ पे ये सेट है, यहाँ पे ये जो तुम सेट बना के रखोगे ना, इसी सेट में देखना कि D1 D2 कहाँ पे है। यहाँ पे ये D1 है तो इस D1 को छोड़ के बाकी सब इंक्लूड करो। इस D1 को छोड़ के बाकी सब इंक्लूड करेंगे तो क्या होगा? D3, तो ये D3 यहाँ आ जाएगा। हम लोग ना यहाँ पे डायरेक्टली ऐसे ही करना, जब भी अगर करना हो ना तो ऐसे ही करना कि जनरेशन ऑफ़ B1 निकाल रहे हो यहाँ पे जनरेशन किसका किसका निकलेगा? एक बी वन का बी टू का बी थ्री का बी फोर का बी फाइव का। इन पाँचों का जनरेशन निकलेगा और पाँचों का किल भी निकलेगा। तो हम लोग जनरेशन अगर निकाल लिए ना, जनरेशन तो डायरेक्टली यहाँ से हम लोग निकाल लेंगे कि कौन कौन जनरेट हो रहा है। D one D two generate हो रहा है। अब हम लोग जो ये लिस्ट बनाए थे ना स्टेप टू में, इसी लिस्ट में देखेंगे कि ये डी वन है ना डी वन जनरेट हो रहा है। तो इस ये डी वन में, ये डी वन जिसमें है, जिस लिस्ट में है, उसके बाकी मेंबर को ना सीधा सीधी यहाँ पे डाल दो, सीधा। मतलब उसको छोड़ के डी वन को छोड़ के बाकी सबको डालना है। तो डी वन को छोड़ के यहाँ डी थ्री है तो डी थ्री हम लोग डाले। और फिर यहाँ पे अब डी टू है तो डी टू में जाएँगे तो ये डी टू को छोड़ के बाकी सब डालना है। तो डी टू को छोड़ के क्या है डी फोर और डी फाइव तो डी फोर और डी फाइव ये डाल दिए। ये जेन का था और ये किल का हो गया। ऐसे ही हम लोग बी टू का निकालेंगे। बी टू में क्या है, देखो बी टू में क्या है तो डी थ्री जनरेट हो रहा है। डी टू बी टू में क्या जनरेट हो रहा है तो डी थ्री तो डी मतलब डी थ्री जनरेट हो रहा है। अब हम लोग इसमें किल का यूज़ करेंगे। किल में क्या करना है तो बी टू मतलब डी थ्री जनरेट हो रहा है तो डी थ्री कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे ये है डी थ्री तो डी थ्री में क्या आएगा किल में, इसके अलावा डी थ्री के अलावा क्या है, तो बस एक डी वन है तो डी वन हमारे पास आएगा बस बी टू में। ऐसे ही अब हम लोग जेन ऑफ़ बी थ्री करेंगे। जेन ऑफ़ बी थ्री में क्या है, बी थ्री में हम लोग के पास डी फोर है, तो डी फोर के लिए क्या होगा, डी फोर कहाँ है, यहाँ पे है, ये डी फोर है, तो डी फोर के अलावा और क्या बच गया है, डी टू और डी फाइव, तो डी टू और डी फाइव ये हम लोग के पास किल में आ गया, जेन में आ गया डी फोर और बाकी में इसमें। फिर ऐसे ही हम लोग जेन ऑफ़ बी फोर निकालेंगे। जेन ऑफ़ बी फोर में क्या है, तो डी फाइव है, तो डी फाइव कहाँ पे है, यहाँ पे, तो इसके अलावा बाकी कौन है, तो डी टू और डी फोर है, तो डी टू और डी फोर यहाँ पे हम लोग लिख दिए। तो जेन और किल जो है ना एक दूसरे से रिलेटेड है। तुम अगर ये जो यहाँ पे जो हम लोग लिस्ट बना रहे हैं ना, यही लिस्ट में से बस वैल्यू पुट करके तुम्हें डालना है। अब जनरेशन ऑफ़ बी फाइव, यहाँ पे बी फाइव है, बी फाइव में कुछ भी जनरेट नहीं हो रहा है, तो हम लोग फाइव लिखेंगे तो किल में भी क्या होगा, फाइव ही लिख रहे हैं, कुछ नहीं जनरेट हो रहा है। तो ये हम लोग के पास हो गया समझो जनरेशन और किल का वैल्यू। तो अब इसी को जो है ना हम लोग प्रॉपर टेबल के फॉर्म में लिखेंगे। ये जो जनरेशन और किल जो है ना ये तो निकाल लिए, लेकिन इसको प्रॉपर टेबल में हम लोग कैसे लिखेंगे, तो ब्लॉक लिखेंगे। टेबल में क्या क्या आएगा, ब्लॉक आएगा, जेन बी आएगा। अब जेन बी जो है ना बिट एड्रेस नहीं है, ये बिट एनालिसिस है। बिट एनालिसिस यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ना बिट एनालिसिस, यही है। बिट एनालिसिस में हम लोग कैसे लिखेंगे, तो D one D two D three जितने डिफिनीशन है ना वो इसको serial wise D one D two D three D four और डी फाइव ऐसे करके हम लोग लिखेंगे। तो यहाँ पे जो है ना जनरेशन ऑफ़ बी में क्या है, बी वन में है डी वन डी टू, तो डी वन डी टू, तो डी वन के जगह पे डी वन और डी टू के जगह पे वन है, बाकी डी थ्री डी फोर और डी फाइव की जगह पे ज़ीरो है। डी वन डी टू के जगह पे वन, बाकी सब के जगह पे ज़ीरो। ये हो गया हम लोग के पास डी टू मतलब बी वन के लिए। अब इसका किल क्या है, इसका किल देखो क्या है, तो D three D four D five, तो D three D four D five, तो D three D four D five, इसका भी जो बीट एनालिसिस करेंगे, बीट एनालिसिस में कर क्या रहे हैं, तो डी वन कर रहे हैं, फिर डी टू, फिर डी थ्री।
फिर उसके बाद डी फोर फिर उसके बाद डी फाइव हम लोग ऐसे करके ना नंबरिंग सीक्वेंस वाइज ही हम लोग कर रहे हैं और इसी वाइज ना बस बीट का वैल्यू हम लोग पुट कर रहे हैं। तो यहाँ पे कौन सा वैल्यू है? D three D four D five तो D three D four D five में वन है, बाकी डी वन डी टू में ज़ीरो है। हम लोग ऐसे बस नंबर डाल रहे हैं। डी वन डी टू में ज़ीरो है, बाकी D three D four D five में हम लोग के पास वन वैल्यू है। ऐसे ही अब हम लोग अगर इसका हम लोग बी टू का निकालेंगे बी टू में क्या है? डी थ्री तो डी थ्री का वैल्यू वन होगा। मतलब देखो ये डी वन डी टू और D three D three D three का वैल्यू वन है, बाकी सब ज़ीरो है। डी थ्री में ही बस एक है ना डी थ्री बस अकेला है तो डी थ्री का वैल्यू बस वन है, बाकी सब अकेला है। फिर डी वन है तो डी वन का वैल्यू वन है, बाकी सब ज़ीरो है। फिर उसके बाद डी फोर तो डी फोर में डी फोर का वैल्यू वन है, फिर बाकी सब ज़ीरो है। फिर डी टू डी फाइव तो डी टू और डी फाइव जो है वो वन है, इसमें डी टू डी फोर तो डी टू और डी फोर का वैल्यू वन है, बाकी सब ज़ीरो है। ऐसे करके हम लोग इसको, इस टेबल को कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारा स्टेप थ्री हो गया, जनरेशन और किल निकालने का ये स्टेप हम लोग के पास कंप्लीट हो गया। तो ये हम लोग के पास यहाँ तक अभी तक हम लोग थ्री स्टेप कंप्लीट कर लिए। अब फोर्थ स्टेप में हम लोग क्या करेंगे ना, सबसे ट्रिकी स्टेप है यही फोर्थ स्टेप, बाकी सब तो इजी है, तुरंत हो जाएगा। जो टाइम कंज्यूमिंग मतलब ट्रिकी मतलब इजी है, लेकिन तुम्हें जो है ना थोड़ा टाइम लगेगा मतलब बनाने में, सॉल्व करते टाइम ना इसमें तुम्हें थोड़ा ध्यान से बनाना होगा और टाइम लगेगा। तो इसके लिए क्या होगा, सबसे पहले क्या है, पास ज़ीरो। तो पास ज़ीरो में क्या करना है, सबसे इसमें हम लोग ना पास जो है ना कब तक क्रिएट करते रहेंगे, जब तक दो पास का वैल्यू सेम नहीं हो जाए। जैसे कि पास ज़ीरो है ना, उसके बाद पास वन जब बनाएँगे, अगर पास ज़ीरो और पास वन दोनों सेम हो जाएगा तो हम लोग उसी में रुक जाएँगे। अगर सेम नहीं हो रहा है तो पास वन के बाद पास टू बनाएँगे, पास टू में भी सेम नहीं हो रहा है तो पास थ्री बनाएँगे, ऐसे करके हम लोग कंटिन्यू करते रहेंगे जब तक दो पास जो है ना सेम नहीं हो जाए। जैसे कि pass zero pass one same होता तो रुक जाते, या फिर pass one pass two same होता तो हम लोग उसी में पास टू तक रुक जाते। तो ये हम लोग कंटिन्यू करेंगे जब तक हम लोग के पास वैल्यू सेम नहीं होगा। तो पास ज़ीरो में क्या करना है, तो याद रखना कि पास ज़ीरो में क्या होता है, इनमें सबका वैल्यू ज़ीरो होता है। मतलब यहाँ पे ये कैसे वैल्यू लिखा गया है, D one D two D three D four D five, ये जो हम लोग के पास वैल्यू है ना इसी फॉर्मेट में है, जैसे हम लोग यहाँ पे यूज कर रहे हैं बिट एड्रेस बिट एनालिसिस के फॉर्म में जो यूज कर रहे हैं ना, उसी फॉर्म में हम लोग यहाँ पे भी यूज कर रहे हैं। D one D two D three D four D five इसी फॉर्म में हम लोग यूज कर रहे हैं, ये पाँच के बिट में ही। तो इनमें जो है ना याद रखना कि पास ज़ीरो में इनमें सबका वैल्यू ज़ीरो होता है, बाकी आउट में जो है क्या वैल्यू होगा, तो आउट में ये जो जेन का वैल्यू है, ये जो जेन का वैल्यू है ना, ये वैल्यू डाल दो बस। इसमें जो है ना पास ज़ीरो की ही बात हो रही है, बस पास ज़ीरो में ऐसा है कि जेन का वैल्यू यहाँ पे जो है ना, ये जो है जेन का वैल्यू आउट ज़ीरो में क्या आएगा, तो जेन का वैल्यू आ जाएगा। तो ये जेन का वैल्यू जो है ना, जेन का वैल्यू जो है हम लोग इसमें बस डाल दे रहे हैं one one zero zero zero, तो वन वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, उसके बाद ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, ऐसे करके जो है ना हम लोग सब वैल्यू डाल दे रहे हैं। ये हम लोग के पास जेन का वैल्यू आ गया, ये हो गया पास ज़ीरो। अब हम लोग पास वन क्रिएट करेंगे, तो पास वन के लिए ना जो है ना, यहाँ पे जो स्टेप्स में लिखा हुआ था, स्टेप्स में देखो दो फॉर्मूले लिखे हुए थे, इन और आउट के लिए हम लोग क्या कर रहे थे, दो फॉर्मूले का यूज़ कर रहे थे। इन के लिए क्या है, यूनियन ऑफ़ आउट बी, मतलब जितने भी जो इन है ना, इनमें हम लोग के पास क्या कर रहे हैं, इस ब्लॉक में जितने भी इन आ रहे हैं, मतलब जितने भी एरो एंट्री ले रहे हैं ना, मतलब इन जो जो इस ब्लॉक में एरो आ रहे हैं उसका जो है ना यूनियन लेना है, उसका हम लोग यूनियन लेना है, मतलब उसके आउट का यूनियन, मतलब जो जितने भी एरो आ रहे हैं उसके आउट का हम लोग यूनियन लेंगे इन का वैल्यू में। और आउट का फॉर्मूला क्या होता है, तो आउट का फॉर्मूला होता है in of B minus kill of B union gen of B. तो यहाँ पे ये जो माइनस का फॉर्म है ना, माइनस को रिड्यूस करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इन ऑफ़ बी तो है, इसको हम लोग लिख सकते हैं and negation of kill B. ये किल बी है ना, किल बी के आगे माइनस है, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, and negation of kill B, और फिर ये यूनियन का मतलब क्या है, और, तो और जेन बी, ऐसे करके हम लोग इसको लिख सकते हैं। ये आउट बी, ये दो फॉर्मूले एमसीक्यू के लिए देख लेना कि दो फॉर्मूले तुम्हें याद रह, मतलब याद हो। तो ये हम लोग के पास दो फॉर्मूले हैं, इसी फॉर्मूले के बेसिस पे ना हम लोग पास वन का वैल्यू निकालेंगे। तो पास वन का वैल्यू में सबसे पहला है इन ऑफ़ बी वन, हम लोग बी वन का निकालेंगे सबसे पहले। इन ऑफ़ बी वन में क्या होगा, देखो बी वन में कहाँ से आ रहा है वैल्यू, बी वन में वैल्यू आ रहा है हमारे पास बी टू से, तो बी टू से बस एक जगह से वैल्यू आ रहा है, बस एक ही जगह से आ रहा है, बस बी टू से आ रहा है। तो एक ही जगह से आ रहा है तो क्या होगा, डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे लिख देंगे in of B one is equal to out of B two, जहाँ से आ रहा है वैल्यू, एक ही जगह से वैल्यू आ रहा है, बस बी टू से वैल्यू आ रहा है, तो बस बी टू का आउट। तो ये जो आउट ऑफ़ बी टू है ना, ये आउट ऑफ़ बी टू कहाँ से आएगा, अभी हम लोग पास वन बना रहे हैं, तो इस पार्ट पास ज़ीरो जो है, पास ज़ीरो से हम लोग क्या करेंगे, आउट ऑफ़ बी टू जो है, ये हम लोग के पास आउट ऑफ़ बी टू है, इसका वैल्यू उठा के यहाँ हम लोग डाल दे रहे हैं। ये हम लोग के पास आउट ऑफ़ बी टू आया, ये इन ऑफ़ बी वन में आ गया, आउट ऑफ़ बी टू का वैल्यू, ये वैल्यू यहाँ पे आ गया। अब ऐसे ही in of B two, in of B two अगर हम लोग देखें, यहाँ पे देखो बी टू है, बी टू में वैल्यू कहाँ कहाँ से आ रहा है, एक तो बी फाइव से यहाँ घूम के आ रहा है, एक जो है बी वन से आ रहा है, तो बी वन से भी आ रहा है और बी टू से भी आ रहा है। हम लोग को करना क्या है, हम लोग जितने भी जगह से आ रहा है ना वैल्यू, सबका यूनियन करना है। यहाँ पे देखो ये यूनियन का सिंबल है, सबका हम लोग यूनियन कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, तो इसमें देखो इन ऑफ़ बी टू में कहाँ कहाँ से आ रहा था, बी वन से आ रहा था और बी फाइव से आ रहा था, तो दोनों का आउट का यूनियन कर रहे हैं, बी वन का आउट और यूनियन बी टू का, मतलब बी फाइव का आउट, इन दोनों को। अब ये जो आउट का वैल्यू है वो कहाँ से आ रहा है, वो यहीं से आ रहा है। बी वन का आउट क्या है, one one zero zero zero, तो one one zero zero zero, और बी फाइव का आउट क्या है, तो zero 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 zero, तो ये zero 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 zero, ये जो है आया, इसका यूनियन करेंगे तो क्या होगा। अब ये यूनियन इंटरसेक्शन सब तो मालूम ही है ना कि जैसे कि वन ज़ीरो है तो वन यूनियन ज़ीरो क्या होता है, वन, फिर वन ज़ीरो है तो one zero, one union zero क्या होगा, तो वन, बाकी ज़ीरो ज़ीरो है तो ज़ीरो मतलब यूनियन और इंटरसेक्शन का जैसे कि हम लोग नॉर्मल रूल पढ़ते हैं ज़ीरो और वन का बाइनरी में, ये वही रूल बस फॉलो कर रहा है। यूनियन में याद रखना कि यूनियन में जब भी अगर कोई वैल्यू अगर वन है और जो ज़ीरो कब होगा तो जब दोनों वैल्यू ज़ीरो है, दोनों वैल्यू ज़ीरो है तभी ज़ीरो होगा, बाकी सब में वन होता है। इंटरसेक्शन में क्या होगा, जब दोनों वैल्यू अगर वन है तभी वन होगा, बाकी अगर कोई भी होगा तो हमेशा ज़ीरो होगा। इंटरसेक्शन में ऐसा होता है, मतलब और और एंड का गेट, मतलब और और एंड का ही बस फीचर है। तो हम लोग वही कर रहे हैं। फिर इन ऑफ़ बी थ्री देख रहे हैं, in of B B three, तो बी थ्री में कहाँ से आ रहा है, बी थ्री में और कहीं से नहीं आ रहा है, बस डी थ्री मतलब बी टू से आ रहा है, तो बी टू से आ रहा है तो in in of B three का वैल्यू क्या हो जाएगा, आउट ऑफ़ बी टू, यही आउट ऑफ़ बी टू का वैल्यू जो है ना, बी टू का वैल्यू जो था वही वैल्यू हम लोग यहाँ पे डाल दिए। ऐसे ही हम लोग बी फोर का निकालेंगे, ऐसे ही हम लोग बी फाइव का निकालेंगे, सबका हम लोग निकाल लिए, ये तो निकल गया, ये इन का वैल्यू निकल गया, इन का वैल्यू पाँच थे ब्लॉक, पाँचों ब्लॉक के इन का वैल्यू निकल गया पास वन के लिए। अब जो है ना आउट का वैल्यू निकालना है, तो आउट ऑफ़ बी वन का वैल्यू क्या होगा, आउट के लिए क्या फॉर्मूला है, आउट के लिए देखो फॉर्मूला क्या है, आउट के लिए फॉर्मूला है in of B and kill of B और जनरेशन ऑफ़ बी, ये हम लोग के पास फॉर्मूला है, तो यही फॉर्मूला का यूज़ करेंगे, यही फॉर्मूला का देखो यूज़ कर रहे हैं। इन आउट निकालना है बी वन का, तो आउट निकालना है बी वन का, तो क्या होगा formula, in of B one and negation of kill of B one, जो किल है वो नगेशन में होता है, किल ऑफ़ बी वन और जनरेशन ऑफ़ बी वन, ये जो है ना हम लोग ये वैल्यू बस डाल रहे हैं, बस मतलब फॉर्मूला में ये जो है ना फॉर्मूला बस ये लिखे हैं, ये फॉर्मूला लिखे हैं। अब ये फॉर्मूला लिखे हैं ना तो बस तुम्हें ये वैल्यू पुट करना है। इन ऑफ़ बी वन का वैल्यू कहाँ से आएगा, इन ऑफ़ बी वन है ना, तो ऐसा नहीं करना ना कि ये पास ज़ीरो का ये इन ऑफ़ बी वन का वैल्यू ये डाल देना, ऐसा नहीं होगा। तुम जो है ना इन ऑफ़ बी वन अभी तक तुम निकाल चुके हो, जब तुम आउट का वैल्यू ना, आउट का वैल्यू तुम उसी समय निकालोगे जब तुम इन का वैल्यू निकाल चुके हो, यही इन का वैल्यू तुम निकाल चुके हो पहले ही, इन ऑफ़ बी वन यहाँ निकल चुका है, तो ये इन ऑफ़ बी वन का वैल्यू जो है ना zero zero one zero zero, ये जो है ये उठ के यहाँ आएगा, ये जो है ना ये यहाँ आया zero zero one zero zero, ये वैल्यू हम लोग यहाँ डाल रहे हैं, तो ये zero zero one zero zero, फिर and negation of kill of B one, तो किल ऑफ़ बी वन जो है ना हम लोग किल और जनरेशन जो है स्टेप थ्री में किल और जनरेशन निकाल चुके हैं, हम लोग अब उसका यूज़ करेंगे जो स्टेप थ्री में निकाल चुके हैं ना, स्टेप थ्री में किल और जेन, तो किल का हम लोग यूज़ करना है, किल किसका, किल का यूज़ करना है बी वन का, तो बी वन का किल क्या है? Zero zero one one one, तो zero zero one one one, तो यही हम लोग यहाँ पे है zero zero one one one. इसका क्या करना है, इसका नगेशन करना है, ये नगेशन का सिंबल है, नगेशन करना है, और और में क्या है तो जेन ऑफ़ बी वन, तो जेन ऑफ़ बी वन में क्या वैल्यू है, बी वन का जेन का वैल्यू क्या है? One one zero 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 तो one one zero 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 तो one one zero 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 ये वैल्यू डाल दिए। ऐसे ही हम लोग अब इसको हम लोग सॉल्व करते जाएँगे तो क्या होगा? Zero zero one zero zero negation में क्या होता है? जो बीट है वो अपोजिट हो जाता है। तो नेगेशन में क्या होगा? ज़ीरो ज़ीरो है तो वन वन हो जाएगा और वन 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 है तो ज़ीरो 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 होगा। बस अपोजिट हो जाता है नेगेशन में। फिर उसके बाद एंड है, इन दोनों के बीच में एंड है तो इन दोनों के बीच में एंड है तो क्या होगा? ज़ीरो और वन तो ज़ीरो, फिर ज़ीरो और वन तो ज़ीरो, फिर ज़ीरो मतलब वन और ज़ीरो तो ज़ीरो, फिर ज़ीरो और ज़ीरो तो ज़ीरो, फिर ज़ीरो और ज़ीरो तो ज़ीरो तो ज़ीरो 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 आ गया ये एंड का रिज़ल्ट। फिर और में क्या है? और में है one one zero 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 और one one zero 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 तो इसका वैल्यू क्या आएगा? One one zero zero zero. ये आ गया आउट ऑफ़ बी वन। ऐसे ही हम लोग जो है ना आउट ऑफ़ बी टू निकालेंगे। आउट ऑफ़ बी टू में क्या फॉर्मूला? फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला सब में सेम है, किसी में भी ना फॉर्मूला कोई अंतर नहीं है, फॉर्मूला सब में सेम है ये पूरा। तो हम लोग बस वैल्यू पुट करना है। वैल्यू तुम प्रॉपरली पुट करोगे ना तो ये क्वेश्चन बहुत इजीली आराम से बन जाएगा, भले ही थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ये इजीली बन जाएगा। तो इन ऑफ़ बी टू में क्या होगा? तो इन ऑफ़ बी टू में हम लोग क्या है, बी टू का वैल्यू देखो यहाँ निकाल चुके हैं इन ऑफ़ बी टू क्या वैल्यू आई थी? One one zero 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 ये वैल्यू आई थी, वही वैल्यू हम लोग डालेंगे one one zero zero zero. अब नेगेशन ऑफ़ किल, तो हम बार बार वो नेगेशन करके लिखने के बजाय हम लोग क्या कर रहे हैं, किल ऑफ़ बी टू है ना, उसका नेगेशन वहीं पे हम लोग करके वही लिख रहे हैं। नेगेशन ऑफ़ बी टू मतलब kill of B two, B two का जो है ना नेगेशन क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा zero one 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 one, ये हम लोग के पास वैल्यू आ जाएगा zero one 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 one, ये नेगेशन का वैल्यू था, हम डायरेक्टली नेगेशन का वैल्यू लिखे। तुम एग्ज़ाम में चाहो तो पहले ऐसे करके जैसे हम यहाँ पे एक स्टेप में बता दिए ना, आउट ऑफ़ बी वन में हम बता दिए कि कैसे हुआ यहाँ पे नेगेशन करके, वो तुम चाहो तो तुम इसको इसको जो है ना पूरा इतना ये चार लाइन में लिखने के बजाय तुम डायरेक्टली यहाँ पे अगर तुम्हें अगर पूरा समझ में आ रहा है तो डायरेक्टली डायरेक्टली आंसर लिखो, लेकिन ऐसे में ना तुम्हें एरर होने का चांस ज़्यादा है, तो ऐसे ही करो कम से कम तीन लाइन का जो ये जो हम ऐसे करके तीन लाइन का है ना, ऐसे करके कम से कम ट्राई करो कि तीन लाइन का हम लोग लिखे ताकि कोई गलती नहीं हो। नेगेशन तो वैल्यू मालूम चल ही जाता है, नेगेशन ऑफ़ बी टू है तो बी टू में क्या था यहाँ पे, बी टू में था one zero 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 zero, तो ये जो है ना वन चार बार ज़ीरो था तो उसका नेगेशन क्या हो जाएगा, तो उसका नेगेशन हो जाएगा ज़ीरो और चार बार वन, यही नेगेशन हो गया। ये एंड ऑपरेशन है। और और में generation of B two, generation of B two क्या है, जनरेशन ऑफ़ बी टू है zero zero one zero zero, ये जनरेशन ऑफ़ बी टू है तो zero zero one zero zero ये जनरेशन ऑफ़ बी टू का वैल्यू है। बस इसका वैल्यू सब्सटीट्यूट करो और ये हम लोग के पास ये आउटपुट आ जाएगा। ऐसे ही हम लोग बी थ्री का निकालेंगे, ऐसे ही हम लोग बी फोर का निकालेंगे, ऐसे ही हम लोग बी फाइव का निकालेंगे। सब में देखो फॉर्मूला सेम है, सब में हम लोग जो है ना प्रोसेसिंग सेम कर रहे हैं, बस वैल्यू पुट करके डाल रहे हैं। हम लोग जो है ना कुछ भी नहीं करेंगे, बस वैल्यू पुट करके डाल रहे हैं। इनका वैल्यू जो है इन ऑफ़ बी फाइव, तो इन ऑफ़ बी फाइव जो है ना हम लोग यहाँ निकाल चुके थे। इन ऑफ़ बी फाइव का वैल्यू क्या था, zero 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 one zero zero, तो वही हम लोग यहाँ पे वैल्यू डाले zero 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 one zero zero.
मतलब वन ज़ीरो। ये हम लोग जो है ना बस वैल्यू हम लोग वैल्यू पुट के डाल, वैल्यू पुट कर रहे हैं। यही अगर हम लोग जब सबका निकाल लेंगे ना, आउट भी निकाल लेंगे बी फाइव तक, तो वही हम लोग एक ब्लॉक टेबल बना देंगे। टेबल बना के क्या करेंगे, पास टू का ये टेबल है, पास टू में क्या हो गया, मतलब पास वन का है, पास वन में क्या हो गया, पाँचों ब्लॉक का पाँचों नंबर है, इन है और आउट है। इनका वैल्यू जो है ना, सबका वैल्यू अभी हम लोग निकाल के रखे हुए हैं। इनका वैल्यू ये है, इसका बी टू का ये है, बी थ्री का ये है, बी फोर का ये है, बी फाइव का ये है। यही सब वैल्यू इसमें हम लोग पुट कर देंगे। ये वैल्यू पुट कर दिए और ऐसे ही जो है ना हम लोग आउट का भी वैल्यू पुट कर दिए। बस वैल्यू पुट कर दो यहाँ पे, ये हो गया हमारे पास पास वन कंप्लीट। ऐसे ही हम लोग पास टू फाइंड करेंगे, पास थ्री फाइंड करेंगे, पास फोर फाइंड करेंगे, ऐसे ही हम लोग कंटिन्यू करेंगे जब तक दो पास सेम नहीं हो जाते। तो ये तो हो गया पहला पास। अब इसी को अभी देखो पास वन और पास ज़ीरो दोनों मैच नहीं कर रहे हैं। इनका वैल्यू जो है ना हर एक बिट मैच करना चाहिए, मतलब ये पूरा का पूरा मैच करना चाहिए इनका। ये पूरा का पूरा इनका वैल्यू अगर मैच नहीं कर रहा है, कोई मैच तो नहीं कर रहा है, पहले में सब ज़ीरो ज़ीरो से थे, अब इसमें देखो चेंज हो गए। ये चेंज जैसे ही हुआ तो फिर से हम लोग क्या करेंगे, पास टू क्रिएट करेंगे। अब पास टू में भी ना क्या करेंगे, सेम चीज करेंगे। पहले अब हम लोग क्या करेंगे पास टू में, तो पास टू में ना जैसे कि पास टू का अगर हम लोग अगर पहला अगर हम बताएँ कि देखो जैसे कि बी वन है, बी वन का अगर हम लोग इन बताएँ तो बी वन का इन में क्या हो जाएगा, बी वन का इन में फॉर्मूला क्या है, बी वन का इन में क्या हो जाएगा फॉर्मूला, यहाँ पे पास टू अगर हम लोग करें पास टू में तो फॉर्मूला क्या होगा, आउट ऑफ ये फॉर्मूला तो सेम रहेगा ना, हर एक पास में ये फॉर्मूला अब सेम होगा। तुम एक पास में अगर ये फॉर्मूला लिख लियो ना तो हर एक पास में ये सेम फॉर्मूला होगा, बस ये वैल्यू तुम्हें चेंज करना है आउट ऑफ बी टू। तो आउट ऑफ बी टू तुम पास वन में क्या ले रहे थे, पास ज़ीरो का आउट ले रहे थे। अब तुम अगर पास टू बना रहे हो तो पास टू बनाओगे तो क्या किसका वैल्यू लोगे, उसके प्रीवियस का। हम लोग उसके प्रीवियस का वैल्यू ले रहे हैं तो पास वन का जो आउट होगा, पास वन का आउट का जो बी टू का वैल्यू है वो चला जाएगा बी वन ऑफ इन में। तो बी वन ऑफ इन में तो क्या होगा यहाँ पे zero one one zero zero. तो यही हम लोग यहाँ पे ये जो है ना यही वैल्यू वहाँ पे सब्स्टिट्यूट हुआ। ऐसे ही हम लोग जो है ना मतलब एक तरह से फॉर्मूला तो सब में सेम है, बस तुम्हें वैल्यू पुट करते रहना है, वैल्यू पुट करना है, वैल्यू तुम्हें प्रॉपरली पुट करना है। जैसे कि इंट ऑफ जैसे कि है ना बी टू है, यहाँ पे आउट ऑफ बी टू है, तो ये आउट ऑफ बी टू जो है ना पास टू में कहाँ से आएगा, तो पास वन का टेबल से जो है ना हम लोग यहाँ पे से हम लोग यूज किए। ऐसे ही हम लोग के पास क्या है, आउट ऑफ बी वन है, आउट ऑफ बी फाइव है, तो आउट ऑफ बी वन और बी फाइव यहाँ पे आया, out of B one, out of B one का वैल्यू ये है, आउट ऑफ बी फाइव का वैल्यू ये है, तो इसका यूनियन क्या होगा वन वन ज़ीरो वन ज़ीरो। तो यही हम लोग देखो यहीं पे ऐसे किए होंगे one one zero one zero ऐसे करके, मतलब ऐसे ही करके पास टू बना लेंगे, पास टू का भी इन आउट बनाएँगे, ऐसे ही करके इन आउट बनाए, फिर ऐसे ही अभी भी देखिए सेम वैल्यू नहीं आया तो फिर हम लोग पास थ्री बनाए, अब पास टू और पास थ्री का भी वैल्यू सेम नहीं है तो फिर हम लोग पास फोर बनाए। पास फोर बनाए, अब इस पास फोर में देखो इनका वैल्यू ये पूरा सेम है, ये पूरा सेम है, पूरा सेम वैल्यू है तो हम लोग यहीं पे स्टॉप करेंगे। ये हम लोग के पास जो फाइनली जो होगा ना pass three equal to pass four मतलब पास फोर तक हम लोग सॉल्व किए, ये हम लोग के पास आंसर है। मतलब हम लोग को ये चेक करना है कि कितने पास में जाके वो वैल्यू जो है ना सेम होता है तो ये हम लोग चेक करना है। और हम लोग की क्लास में बस यहीं तक हुआ था, इसके आगे का कुछ हुआ नहीं है तो अब वो तो सेमेस्टर एग्ज़ाम के टाइम में टाइम बना देंगे।